हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Allahabad Study में। आज हम आपको जूनियर इंजीनियर भर्ती 2022 एनबीसीसी की जो है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में डिटेल से आपको इस वीडियो में बताएंगे कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग जिसका एग्जाम भी जल्द ही हुआ है और NBCC JE का आंसर की भी आ गई है, उसके बाद कितनी कट ऑफ जो है डीवी के लिए और सिलेक्शन के लिए जा सकती है, इसके बारे में विस्तृत अध्ययन विस्तृत जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए NBCC JE भर्ती 2022 इसका एग्ज़ाम अभी इसी महीने में कराया गया है, उसके इलेक्ट्रिकल संभावित कट ऑफ के बारे में डिटेल से इस वीडियो में बात की जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इसमें कौन कितनी कट ऑफ और कितना और किस लिए जा सकती है। तो देखिए कि इससे पहले बात करते हैं कि कट ऑफ के जाने के क्या क्या कारण हैं और किन किन बातों पर कट ऑफ निर्भर करती है। सबसे पहले बात करते हैं पेपर का लेवल। देखिए कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का जो पेपर आया था लेवल मॉडरेट था, आप न उसे सरल कर सकते हैं ना हार्ड कर सकते हैं, लेकिन पेपर मॉडरेट आया था। थोड़ा नॉन टेक में जो है दिक्कत हो रही थी। तो इसमें देखिए टेक्निकल और नॉन टेक, टेक्निकल देखो नब्बे पूछा गया था और नॉन टेक नॉन टेक जो है तीस क्वेश्चन थे और इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं थी। क्योंकि अभ्यर्थियों को कोई पेपर नहीं था और इसलिए अभ्यर्थी जो है इसको फॉर्म में इसके देखिए पेपर का लेवल जो है टेक्निकल तो आप कह सकते हैं मॉडरेट था पूरी तरह से, लेकिन नॉन टेक जो था मॉडरेट टू हार्ड की तरफ जा रहा था। क्योंकि टेक्निकल नब्बे क्वेश्चन थे और नॉन टेक नॉन टेक तीस क्वेश्चन थे, इसलिए महत्वपूर्ण टेक्निकल था, नॉन टेक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभा रहा था और इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं थी। इन सब के बातों को लेकर के देखा जाए और इसका छात्रों की उपस्थिति जो थी लगभग बयासी परसेंट के करीब छात्र जो है एनबीसीसी के एग्ज़ाम में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अभ्यर्थी उपस्थित हुए थे। क्योंकि सेंटर हर जगह बनाया गया था इसलिए अभ्यर्थी जो है लगभग लगभग उपस्थिति अपनी दर्ज कराए थे। इसके बाद एक बात और महत्वपूर्ण आती है कि एग्ज़ाम सेंटर की हालत। देखिए कि चूँकि इस परीक्षा को जो है टीसीएस नहीं कंडक्ट करवा रही थी, इसलिए इसमें इसके एग्ज़ाम सेंटर पर बदहाली देखने को मिली थी और सेंटर जो है देहात साइड में बनाए गए थे जहाँ पर व्यवस्थाएं नहीं थी। आपने कई वीडियो देखा होगा जिसमें अव्यवस्थाओं के बारे में अभ्यर्थी जो है लगातार सोशल मीडिया पर फोटो और वीडियो डाल रहे थे और चूँकि एग्ज़ाम जब विश्वसनीय एग्ज़ाम सेंटर नहीं बनवाए गए थे। इसके बाद कह रहा कि परीक्षा प्रणाली में धांधली। देखिए पहली बात तो मैं बता दूंगा कि, कि एग्ज़ाम सेंटर ही सही नहीं बनाए गए थे।
क्योंकि एग्ज़ाम ये कोई नई कंपनी इसको करंट परीक्षा कंडक्ट करा रही थी। और परीक्षा प्रणाली में धांधली का मतलब यह है कि इसमें जो एग्ज़ाम सेंटर करने वाली संस्था थी और जहाँ एग्ज़ाम सेंटर था, वहाँ पर किसी भी अभ्यर्थी का कोई बायोमेट्रिक नहीं हो रहा था। और ना कोई चेकिंग हो रही थी, ना कोई बायोमेट्रिक हो रहा था। जो अभ्यर्थी जब चाहे जिस जिस भी सीट पर जाकर बैठ सकता था। जैसे अगर दो अभ्यर्थी जान पहचान के हैं तो वह एक जगह बैठ करके एग्ज़ाम दे सकते थे। और सबसे बड़ी बात है कि ये तो चलिए तत्काल की बात है, लेकिन इसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें बायोमेट्रिक नहीं हुआ है, इसलिए इसमें धांधली होने के बहुत चांस हैं, क्योंकि बायोमेट्रिक ना होने से आप ये पकड़ नहीं पाएंगे कौन अभ्यर्थी गलत है, कौन अभ्यर्थी सही है। क्योंकि बायोमेट्रिक दर्शाता है कि कौन सेंटर के अंदर घुसा है और कौन एग्ज़ाम दिया है, कौन एग्ज़ाम नहीं दिया है। आप देखे होंगे कि जो भी परीक्षा टीसीएस करवाती है वह प्री बायोमेट्रिक और पोस्ट बायोमेट्रिक, यानी परीक्षा के पहले बायोमेट्रिक कराया जाता है, परीक्षा के बाद बायोमेट्रिक कराया जाता है, जिससे यह, यह सुनिश्चित हो पाता है कि इसी अभ्यर्थी ने परीक्षा में बैठा है। तो इन सब के बातों को देखते हुए अगर हम पूरे सब बिंदुओं पर चर्चा करने के बाद अब देखते हैं कि कट ऑफ का लेवल, कट ऑफ कितना के वेरिएशन कर सकता है। पहले बता देता हूँ आपको मैं कि 120 क्वेश्चन थे पूछे गए थे और इसमें 90 टेक्निकल थे और 30 क्वेश्चन नॉन टेक थे। इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं थी, पेपर मॉडरेट था। तो उन सब के आधार पर NBCC JE electrical engineering expected cut off की बात करें तो 120 नंबर के पेपर में पेपर मॉडरेट और चूँकि उपस्थिति अधिक थी इसलिए जनरल की जो कट ऑफ है वह छियानवे से 101 नंबर के बीच में वेरी करेगी। यानी जनरल कट ऑफ जो है छियानवे से 101 के बीच में वेरी करेगी। आप इसको प्लस माइनस तीन और कर सकते हैं। अगर जिन भी अभ्यर्थियों के छियानवे से 101 नंबर और प्लस माइनस तीन हो रहे हैं वह सेफ जोन में हैं। इसके बाद बात करते हैं कि ओबीसी की। ओबीसी की देखिए, ओबीसी कट ऑफ अगर बानवे से पंचानवे के बीच में और प्लस माइनस तीन अगर इसके बीच आ रही है तो अभ्यर्थी सेफ जोन में अपने आप को मान सकते हैं। इसके बाद अगर बात करें ईडब्ल्यूएस के तो नब्बे से तिरानवे के बीच में जिस अभी अभ्यर्थी के और प्लस माइनस इसमें आप पाँच मान के चलिए, यानी ईडब्ल्यूएस में प्लस माइनस पाँच और नब्बे से तिरानवे के बीच में अगर नंबर आपके बन रहे हैं एक सौ बीस में या एक सौ नब्बे क्वेश्चन सही हो रहे हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन एक नंबर का था, अगर 120 क्वेश्चन में आपके नब्बे से तिरानवे नंबर या फिर तिरानवे क्वेश्चन या प्लस माइनस पाँच अगर बन रहे हैं तो आप पूरी तरह से सेफ जोन में हैं। अगर एस सी की बात करें तो पचासी से अट्ठासी नंबर प्लस माइनस पाँच जिस अभ्यर्थी के बन रहे हैं वह पूरी तरह से सेफ जोन में हैं। इस तरह एस टी की बात करें तो जिस भी अभ्यर्थी के अस्सी से बयासी नंबर हो रहे हैं वह पूरी तरह से सेफ जोन में हैं, यह भी अपने आप को प्लस माइनस पाँच ले सकते हैं।
और अदर जो भी कैटेगरी अगर अप्लीकेबल हो रहे हैं तो अगर उनका अस्सी प्लस है और प्लस माइनस पाँच है तो वो अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं। तो मैं आपको फिर से कटा बता देता हूँ। देखिए, जो अभ्यर्थी जनरल की इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की बात है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, जेई है, 120 नंबर का पेपर है, 90 टेक्निकल है, 30 नॉन टेक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए कट ऑफ थोड़ा सा भगी है। क्योंकि जो अभ्यर्थी इस क्वेश्चन सही किए हैं और कुछ गलत भी करते तो कट ऑफ थोड़ा सा कम जाती, लेकिन चूँकि नेगेटिव नहीं थी इसलिए कट ऑफ थोड़ा सा हाई गई है। तो जनरल कट ऑफ जो है छियानवे से 120 नंबर के पेपर में जिनका छियानवे से 101 नंबर के बीच में हो रहा है, प्लस माइनस तीन हो रहा है, वह सेफ जोन में है। उसी प्रकार से अगर बात करें ओबीसी कैटेगरी की, तो जिनका बानवे से पंचानवे नंबर के बीच में और प्लस माइनस तीन हो रहा है, नंबर ज़्यादा हो रहा है, तो वह पूरी तरह से सेफ जोन में हैं। अगर बात करें ईडब्ल्यूएस की, जिनके अभ्यर्थियों के नब्बे से तिरानवे के बीच में प्लस माइनस पाँच हो रहा नंबर, वह भी सेफ जोन में है। अगर बात करें एससी अभ्यर्थी की, तो एससी अभ्यर्थी में भी जिन अभ्यर्थियों के पचासी से अट्ठासी नंबर प्लस माइनस पाँच हो रहा है, वह पूरी तरह से सेफ जोन में है। अगर बात करें एसटी अभ्यर्थियों की, तो जिसमें अस्सी से बयासी नंबर जिन भी अभ्यर्थियों के बन रहे हैं और प्लस माइनस पाँच ले ले, इसके आसपास जिसके नंबर हो रहे हैं वह अपने आप को सेफ जोन में मान सकता है। अगर अदर की बात करें तो अस्सी प्लस और प्लस माइनस पाँच जिस भी अभ्यर्थी के हो रहे हैं वह पूरी तरह से सेफ जोन में है। लेकिन इसमें समस्या हो रही है कि जिन अभ्यर्थी अभ्यर्थियों को डर है कि जिस तरह से कार्यप्रणाली एग्जाम सेंटर की रही है उसको लेकर के संदेह की स्थिति उत्पन्न होती है। लेकिन मैं भी बता रहा हूँ कि जितना कट ऑफ है इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगी, चाहे किसी भी हालत में आप देख लीजिएगा, क्योंकि निगेटिव भले है, बच्चों के छोटे छोटे क्वेश्चन भी गलत हुए हैं जो अमूमन बड़ी परीक्षाओं में गलत नहीं होते हैं, वह इस परीक्षा में क्वेश्चन जो हैं गलत हुए हैं। सो थैंक यू, धन्यवाद। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस संबंध में कोई भी जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.